नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे निगमन की पद्धति पर, जिसमें सबसे पहले वैधता के आकारगत प्रमाणों पर चर्चा आरंभ कर रहे हैं। सामान्य प्रकार की युक्तियों की वैधता और अवैधता की जाँच ही तर्कशास्त्र का मूल लक्ष्य है। और इस परीक्षा के लिए हमने सत्यता सारणी जैसे एक शक्तिशाली साधन का प्रयोग जाना, जो कि पूरी तरह से त्रुटिहीन और एक सशक्त माध्यम है किसी भी युक्ति की वैधता या अवैधता को जांचने का। लेकिन सत्यता सारणी की अपनी एक कठिनाई है। यदि उसके आधार वाक्यों और मूल रूप से उसके चरों में यदि वृद्धि होती जाती है, वैसे वैसे सारणी की लंबाई अधिक होती जाती है और फिर उनको मैनुअली हल करना एक दुरूह कार्य बन जाता है। क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं कि सत्यता सारणी में यदि केवल एक चर होता है तो दो पंक्तियाँ चाहिए, यदि दो हो तो चार पंक्तियाँ चाहिए, तीन चर हो युक्ति में तो आठ पंक्तियाँ चाहिए और चार हो तो सोलह और पाँच हो तो बत्तीस, और यदि छह चर आ जाएँ तो सीधे ही चौंसठ पंक्तियों की सत्यता सारणी बनानी पड़ जाएगी, जो कि एक कठिन और श्रम साध्य कार्य है और जिसमें भूल होने की संभावनाएँ भी अत्यधिक रहती है। तो कोई जो लंबी युक्ति है उसकी वैधता के सत्यापन के लिए जिस कठिनाई में हम फंस जाते हैं, तो उसके लिए एक साधन सुझाया जाता है, एक समुचित ढंग बतलाया जाता है तर्कशास्त्र में। वो ये है कि युक्ति में मूल रूप से दो हिस्से होते हैं, एक आधार वाक्यों का और एक निष्कर्ष का। तो युक्तियाँ ये दावा करती हैं कि जो निष्कर्ष आपके समक्ष प्रस्तुत है वो इन आधार वाक्यों के द्वारा ही निर्मित हुआ है। तो अब करना ये है या पॉइंट ये है कि युक्ति के निष्कर्षों को हम आधार वाक्यों के आधार पर निकालने का प्रयास करें।
क्योंकि आधार वाक्यों द्वारा एक ऐसी विधि का हम प्रयोग करें कि निष्कर्ष को अगर निकाल पाएँ तो युक्ति की वैधता सिद्ध हो सकती है। तो ये एक बड़ा ही सरल, आसान और एक सुसंगत ढंग है किसी भी युक्ति की वैधता या अवैधता को जांचने का। अब एक उदाहरण के द्वारा हम शुरू करते हैं, क्योंकि ये पूरा का पूरा जो चैप्टर है ये प्रैक्टिकल है, तो इसमें थ्योरी कोई ज़्यादा है नहीं, सारे कार्य प्रैक्टिकल ही किए जा सकते हैं। तो हम एक उदाहरण लेते हैं जो कि इरविंग एम कॉपी की पुस्तक से हमने लिया है। यदि ऐंडर्सन का नामांकन पत्र दाखिल किया जाता तो वह बोस्टन जाता। यदि वह बोस्टन जाता तो चुनाव अभियान चलाता। यदि वह चुनाव अभियान चलाता तो डूगलास से अवश्य मिलता। ऐंडर्सन डूगलास से नहीं मिला। या तो ऐंडर्सन का नामांकन पत्र दाखिल नहीं किया गया या कोई अधिक योग्य व्यक्ति मनोनीत किया गया। अतः कोई अधिक योग्य व्यक्ति मनोनीत किया गया। ये एक बड़ी लंबी युक्ति है। वैसे स्पष्ट ये युक्ति वैध देखी जा सकती है, हम समझ पड़ सकता है कि हाँ ये एक वैध युक्ति है। युक्ति तो वैध है, लेकिन हम सबसे पहले इसको आसानी से समझने के लिए इसको प्रतीकों में बदल लेते हैं और फिर प्रतीकों में बदल करके हम इसको समझने का प्रयास करते हैं। तो इसमें कुल एक, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच आधार वाक्य हैं और एक निष्कर्ष है जो कि किसी भी युक्ति का एक योग्य और समुचित आकार होता है कि कुछ आधार वाक्य होते हैं और निष्कर्ष होता है। अब इसके अंदर चर जो हैं वो लेकर यदि सत्यता सारणी की सहायता से इसकी वैधता की जांच की जाए तो इसमें लगभग 32 पंक्तियों की सत्यता सारणी हमें बनानी पड़ेगी, क्योंकि इसके अंदर देखिए चर कितने हैं, एक ए है, दूसरा बी, तीसरा सी और चौथा डी और पांचवा ई। तो पांच चर हैं, तो इसमें 32 पंक्तियों की सत्यता सारणी बनेगी जो कि बहुत लंबी और बड़ी हो जाती है और जिसमें भूल भी हो सकती है कहीं भी।
लेकिन इस लंबे कार्य को छोड़कर यदि हम इसके आधार वाक्यों से ही वैध युक्तियों के निष्कर्ष को निकाल लें, यदि हम आधार वाक्य से कुछ ऐसे नियम लगा के निष्कर्ष को प्राप्त कर सकें और यदि निष्कर्ष निकल आए तो युक्ति वैध सिद्ध हो जाएगी। तो हम उसी का काम करना चाहेंगे। तो अब आकारिक प्रमाण देने की जो प्रक्रिया है वो कुछ इस प्रकार से है कि पहला जो दो, पहला जो आधार वाक्य है ए इम्प्लीकेशन बी और दूसरा जो आधार वाक्य है बी इम्प्लीकेशन सी, इसके द्वारा हम हेतु हेतुमत न्याय वाक्य द्वारा ए इम्प्लीकेशन सी प्राप्त कर सकते हैं। ए इम्प्लीकेशन सी और तीसरा जो आधार वाक्य है सी इम्प्लीकेशन डी, इसके द्वारा हम ए इम्प्लीकेशन डी प्राप्त कर सकते हैं। फिर ए इम्प्लीकेशन डी और नॉट डी की सहायता से शेषवत अनुमान के द्वारा हम नॉट ए प्राप्त कर सकते हैं। फिर नॉट ए और पाँचवें आधार वाक्य ए वेल ई की सहायता से वैकल्पिक न्याय वाक्य के नियम से हम ई को प्राप्त कर सकते हैं और ई ही इस युक्ति का निष्कर्ष है। तो मौलिक युक्ति इस तथ्य से वैध प्रमाणित हो जाती है कि इसका जो निष्कर्ष है इसके पाँच आधार वाक्यों से चार वैध युक्तियों की श्रृंखला द्वारा निकाला जा सकता है और यदि निकल जाता है तो इसका मतलब यह युक्ति अपने निष्कर्ष को निगमित करती है और यह वैध सिद्ध हो जाती है। अब यहाँ वैध युक्तियों के आकार का प्रयोग जो हमने किया, ये अनुमान के नियमों के आधारित पर किया। जो हमने नियम लगाए थे हेतु हेतुमत वाला, वैकल्पिक न्याय वाला, ये सारे के सारे अनुमान के नियम हैं जिनकी सहायता से हम किसी भी युक्ति के निष्कर्ष को निगमित करने का प्रयास कर सकते हैं। यदि निष्कर्ष निकल आता है तो युक्ति वैध होती है। तो यहाँ पे हमने तीन रूल लगाए थे। पहला था हेतु हेतुमत न्याय वाक्य का, दूसरा शेषवत अनुमान का और तीसरा वैकल्पिक न्याय वाक्य। ये तीनों अनुमान के नियम हैं जिन पे हम आगे विस्तार से चर्चा करेंगे।
अब वैधता का इससे भी अधिक आकारिक प्रमाण दूसरे रूप में देने का एक तरीका और सुझाते हैं कॉपी तर्कशास्त्री भी। तो आधार वाक्यों और उनसे जो निर्मित होने वाले वाक्य हैं, उनको एक कॉलम में आप लिख दीजिए। और प्रत्येक कथन वाक्य के दाहिनी ओर दूसरे कॉलम में इसका कारण बताया जाए कि ये किस कारण से या किस रूल के द्वारा वो वाक्य हमने निकाला है। और उसको हम प्रमाण के रूप में सम्मिलित करते हैं कि भाई ये इसका प्रमाण है। तो अब इसको कैसे किया जाए? आकारिक प्रमाण प्रदर्शन की क्या विधि है? किस प्रकार से इसको क्रम से किया जाना चाहिए? तो सबसे पहले तरीका ये होता है कि आधार वाक्यों को लिख दिया जाए सारे सवाल को हम आधार वाक्यों को उतार दें। फिर जो अंतिम आधार वाक्य है उसके आगे एक तिर्यक रेखा खींच के वहाँ पे निष्कर्ष लिख दिया जाए। तो थोड़ा दाहिनी तरफ़ लिखना चाहिए। और तिर्यक रेखा के ऊपर जितने भी वाक्य होंगे वो सारे के सारे आधार वाक्य होंगे। और यदि सभी कथनों को क्रम संख्या में लिखा जाए, यानी कि उनको नंबर दे दिए जाए एक, दो, तीन, चार तो उनके प्रमाण या कारण को पूर्ववर्ती जिन कथनों से उन्हें निकाला जाता है, उनकी क्रम संख्या तथा अनुमान के नियम का संक्षिप्त में हम नाम भी दे सकते हैं कि हमने किस किस आधार वाक्य की सहायता से ये वाक्य निकाला है। तो उन आधार वाक्यों के हम नंबर दे सकते हैं। मान लीजिए हमने पहले और तीसरे की सहायता से कोई नया वाक्य निकाला है तो हम लिख देंगे एक और तीन। फिर हमने मान लीजिए हेतु हेतु मत न्याय से निकाला तो वहाँ पर लिख देंगे हेतु हेतु या जो भी जो रूल आने वाला है। तो ये कुछ इस प्रकार से इसको हम लिख सकते हैं, जैसे निष्कर्ष से ऊपर के जो भी हैं वो आधार वाक्य हैं, निष्कर्ष के नीचे के जो भी हैं वो हमने आकारिक प्रमाण दिए हैं। तो छठा जो है, छठी जो पंक्ति है ए इम्प्लीकेशन सी, यहाँ से आकारिक प्रमाणों का कार्य शुरू होता है, जो छः, सात, आठ और नौ। तो छठे जो आधार वाक्य की बात है या छठा जो हमने वाक्य निकाला है, इस नियम के आधार से हमने एक और दो एच एस लिखा है। तो एक और दो का मतलब यह है कि पहले और दूसरे आधार वाक्यों में हमने हेतु हेतु मत न्याय का नियम लगाया है, उससे हमें ए इम्प्लीकेशन सी प्राप्त होता है। फिर सातवें आधार वाक्य में ए इम्प्लीकेशन डी लिखा है। तो ये कह रहा है कि छठे और तीसरे आधार वाक्यों से हमने हेतु हेतु मत न्याय की सहायता से ए इम्प्लीकेशन डी प्राप्त किया है। फिर आठवें आधार वाक्य में हम देखें कि इसमें सात और चार में एम टी यानी वैकल्पिक न्याय का प्रयोग करके हमने नॉट ए प्राप्त किया है। फिर नाइन्थ नियम में हम बता रहे हैं कि पाँचवें और आठवें की सहायता से हमने डीएस के नियम से ई को ज्ञात किया है, यानी ए वेल बी और आठवें नॉट ए की सहायता से हमने ई को प्राप्त किया है।
तो आकारिक प्रमाण की यदि हम परिभाषा दें तो कॉपी कहते हैं कि वैध युक्ति के ऐसे कथन वाक्यों की श्रृंखला है जिनमें प्रत्येक कथन वाक्य या तो उस युक्ति का कोई आधार वाक्य है या फिर उसका निगमन पहले दिए हुए कथनों में से किसी प्राथमिक वैध युक्ति द्वारा होता है और श्रृंखला अंतिम वाक्य उसी युक्ति का निष्कर्ष होती है जिसकी वैधता हम प्रमाणित करना चाहते हैं। तो मूल रूप से तीन प्रकार की चीज़ें हो जाती हैं किसी भी युक्ति में। एक तो वो जो आधार वाक्य होते हैं, एक वो जो हम फॉर्मूलों से निकालते हैं और एक निष्कर्ष होता है। अब प्राथमिक वैध युक्ति की बात कही, वो क्या है? प्राथमिक वैध युक्ति वह युक्ति है जो किसी प्राथमिक वैध युक्ति आकार का स्थानापन्न उदाहरण होती है। इस बात पर बल देना है कि किसी प्राथमिक वैध युक्ति आकार का कोई भी स्थानापन्न उदाहरण एक प्राथमिक वैध युक्ति होती है। तो जो भी वैध युक्ति आकार का स्थानापन्न है, वो प्राथमिक वैध युक्ति होती है। अब इस प्रकार अधोलिखित प्रथम युक्ति जो हम देख रहे हैं, ये एक प्राथमिक युक्ति है, क्योंकि यह प्राथमिक वैध युक्ति के पूर्ववत अनुमान का स्थानापन्न उदाहरण है। तो अब जो हम देख रहे हैं A dot B implication C equivalent D well E A dot B अतः C equivalent D well E ये एक प्राथमिक वैध युक्ति है, क्योंकि यह प्राथमिक वैध युक्ति आकार के आधार पर बनी है। उसके आधार पर जो भी युक्ति बनती है वो प्राथमिक वैध युक्ति बनती है और वो निर्भर करती है किसी न किसी प्राथमिक वैध युक्ति आकार पर। अब हम देखें कि इसका प्राथमिक वैध युक्ति आकार क्या है। वो है पूर्ववत अनुमान का एक नियम, जिसमें हमने उस युक्ति को बदला है। इस युक्ति में यदि हम मान डाल दें, वाक्य डाल दें या चरों को हटाकर फिर विशेष प्रतीकों का प्रयोग कर लेते हैं तो वह प्राथमिक वैध युक्ति बन जाती है। जैसे यहाँ पे हमने ए डॉट जो बी है वो पी के स्थान पे लिखा है और क्यू के स्थान में हमने लिखा है C equivalent D well E. तो उस केवल पी और क्यू दो को हमने इन प्रकार से प्रतीकों को या इन प्रकार के वाक्यों से बदल दिया है तो यह प्राथमिक वैध युक्ति हमारे समक्ष प्रस्तुत हो जाती है। तो पूर्व अनुमान एक अत्यंत प्राथमिक वैध युक्ति है, किंतु प्रश्न है कि अनुमान के नियमों के रूप में अन्य कौन से वैध युक्ति आकार हम शामिल कर सकते हैं। पूर्व अनुमान तो हम समझ गए, लेकिन और कौन-कौन से अनुमान के नियमों का हम प्रयोग कर सकते हैं। तो ऐसे आकारिक प्रमाणों की एक बड़ी छोटी सी सूची है, नौ नियमों की सूची है, जिस पे हम आगे हम चर्चा करेंगे। आज हम इतनी बात करेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।